Hello student, आज हम लोग थ्री और फोर नंबर्स के बीच में rational number find out करेंगे। थ्री और फोर क्या है? ये इंटीजर्स हैं। तो इसके पहले हमने वन और टू के बीच में फाइंड आउट किया था। आज हम लोग थ्री और फोर के बीच में rational numbers find out करेंगे। तो थ्री और फोर की अगर हम बात करें तो ये हमारी हो गई थ्री और ये हमारी हो गई फोर। इसके बीच में हमें कितने rational number निकालने हैं? तो इसमें गिवन है सिक्स rational number हमें फाइंड आउट करने हैं। तो अगर हम थ्री की बात करें तो थ्री को हम क्या लिख सकते हैं? थ्री बाई वन, फोर को फोर बाई वन है तो ये थ्री और फोर इंटीजर्स, बट इसको हम rational number के फॉर्म में इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, अब हमें हमने एक आपको रूल सिखाया था कि अगर हमें सिक्स नंबर फाइंड आउट करने हैं, सिक्स नंबर्स अगर हमें फाइंड आउट करने हैं तो हम क्या करते हैं, सेवन से न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर देते हैं। सेवन से हम क्या करते हैं, न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में अगर कोई भी वैल्यू है, सपोज के लिए टू है, अगर सेम वैल्यू से हम सपोज के लिए टू बाई थ्री है, इसको सेम वैल्यू से अगर हम टू से मल्टीप्लाई कर दें न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में, इसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है। ये हो जाएगी फोर बाई थ्री टू जा सिक्स, फिर इसको अगर हम टू से कट करें टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स। मीन्स अगर सेम वैल्यू को न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में हम मल्टीप्लाई करते हैं तो इससे वैल्यू चेंज हो जाती है, बट इसकी जो एग्जैक्ट वैल्यू होती है वो नहीं चेंज होती। यहाँ पे आप देखिए फोर बाई सिक्स तो हो जा रही है, बट इसकी जो इनिशियल वैल्यू थी वो उसी फॉर्म में, उसके मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में चेंज होती जाती है। ठीक है, तो अगर थ्री बाई वन है, इसमें अगर हम सेवन से मल्टीप्लाई कर दें और सेवन न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो थ्री बाई वन की अगर हम बात करें, इसको हम सेवन से न्यूमिनेटर में और सेवन से डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दें तो ये हो जाएगा ट्वेंटी वन बाई सेवन। अगर इसको फिर आप कट करेंगे तो हमको थ्री मिल जाएगा ना, तो ये इसको हम क्या लिख सकते हैं, twenty one by seven, three by one को हम ये लिख सकते हैं। इसी तरीके से फोर बाई वन की बात करें, फोर बाई वन जो है इसको भी हम सेवन से मल्टीप्लाई करते हैं। इसमें बस ये आपको याद रखना है कि जो भी नंबर का है, सिक्स नंबर अगर निकालने के लिए कहे तो एक हम इसमें एक्स्ट्रा ऐड करके न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में दोनों नंबर में मल्टीप्लाई कर देते हैं। ये हो जाएगा ट्वेंटी एट और ये हो जाएगी सेवन। तो फोर को हम क्या लिख सकते हैं, फोर बाई वन को ट्वेंटी एट बाई सेवन। अब इसमें हम क्या करेंगे, ट्वेंटी वन बाई सेवन तो ये हमारी वैल्यू हो गई, इसमें हम बढ़ते जाएंगे twenty two by seven, twenty three by seven, twenty four by seven, twenty five by seven, twenty six by seven और ये हमारा मिल गया ट्वेंटी एट बाई सेवन तो है ही। हमको कितने फाइंड आउट करने थे, सिक्स। आप देखिए वन टू थ्री फोर फाइव और एक हमारा ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन बाई सेवन। ये सिक्स नंबर्स हमारे फाइंड आउट हो गए। इस तरीके से हम क्या करते हैं, फाइंड आउट करते हैं किसी भी rational number के बीच में नंबर्स को। ठीक है, ये आप लोगों के लिए मैंने असाइनमेंट दिया है। आप जो है थ्री, ये फोर और फाइव के बीच में rational numbers आप जो है कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिख देंगे। ठीक है, इस इसी तरीके से सिक्स rational number जो है टू और थ्री के बीच में आपको फाइंड करना है और इसे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे इसका आंसर। Thanks for watching.